आइए, मैं अब चाहता हूं कि हमारे एक मेहमान शायर जो आ, उनका ताल्लुक तो बागपत से है, लेकिन पूना में वो बहुत दिन से आबाद हैं, Ziya Baghpati साहब, बाग़ बहार शख्सियत के मालिक, और वहाँ के जो महाराष्ट्र के मुशायरे हैं उसमें बड़ा उनका मकाम और मर्तबा है, और गाहे बगाहे वो इन इलाकों में भी तशरीफ़ लाते हैं। तो आज वो असलम चिश्ती साहब की मोहब्बत में आज के इस मुशायरे में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। तो Ziya Baghpati साहब को सुने और बाग बाग हो जाएं। जनाब Ziya Baghpati साहब।
बहुत बहुत शुक्रिया, मुबारकबाद पेश करता हूँ असलम साहब को कि इतना अच्छा प्रोग्राम उन्होंने सजाया। आज की बहुत मोहतरम सदारत और बहुत उम्दा निज़ामत, उसके बीच में मुझे पढ़ने का मौका मिला। एक मतला एक शेर हाजिर कर रहा हूँ कि बता दे क्या तुझे हासिल हुआ है ज़िंदगानी से, बता दे क्या तुझे हासिल हुआ है ज़िंदगानी से, सबक शायद कोई हमको मिले तेरी कहानी से।
वाह। वाह।
बता दे क्या तुझे हासिल हुआ है जिंदगानी से, सबक शायद कोई हमको मिले तेरी कहानी से। और तेरी शोला बयानी और मेरा शबनमी लहजा, तेरी शोला बयानी और मेरा शबनमी लहजा, यकीनन आग कैसी भी हो बुझ जाती है पानी से।
वाह भाई क्या कहने, वाह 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 वाह,
यकीनन आग कैसी भी हो बुझ जाती है पानी से।
बुझ जाती है पानी।
एक मतलब एक शेर देखें कि सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है, गिरह लगाई साहब इस पे, सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है, जुल्म खुद अपना गला घोंट के मर जाता है।
वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, वाह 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 वाह।
सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है, जुल्म खुद अपना गला घोंट के मर जाता है। और होती रहती हैं यहाँ रोज मशीनें ईजाद, होती रहती हैं यहाँ रोज मशीनें ईजाद, रोज मजदूर के हाथों से हुनर जाता है, रोज मजदूर के हाथों से हुनर जाता है।
हम्म, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह,
एक मतलब एक और शेर देखें कि अब अपनी आंख में खुद ही खटक रहा है वो, अब अपनी आंख में खुद ही खटक रहा है वो, ज़मीर बेच के आई न तक रहा है वो।
क्या कहने हैं, वाह क्या कहने, वाह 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 वाह, क्या वाह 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 वाह,
और किसी के ऐब न जाहिर करो खुदा के लिए, तुम्हारे ऐब ज़माने से ढक रहा है वो।
किसी के ऐब न जाहिर करो, वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने,
किसी का ऐब न जाहिर करो खुदा के लिए, तुम्हारे ऐब ज़माने से ढक रहा है वो।
वाह।
देखिएगा कि आता है याद मुझको वो माहौल गांव का, आता है याद मुझको वो माहौल गांव का, रिश्ता बना हुआ था जहां धूप छांव का।
आप माहौल गाँव, हाँ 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 वाह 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 वाह,
आता है याद मुझको माहौल गांव का, रिश्ता बना हुआ था जहां धूप छांव का, और लंगड़ा के चल रहा हूं मैं अपनों के दरमियां, कांटा निकालता ही नहीं कोई पांव का।
क्या कहने हैं भाई, वाह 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 वाह, कांटा निकालता ही नहीं कोई पाँव का।
आता है याद मुझको वो माहौल गांव का, रिश्ता बना हुआ था जहां धूप छांव का, और लंगड़ा के चल रहा हूं मैं अपनों के दरमियां, कांटा निकालता ही नहीं कोई पांव का।
वाह, बहुत खूब,
एक मतला और दो तीन शेर देखिएगा कि जो मुझसे था मुसलसल बेवफा होने की कोशिश में, जो मुझसे था मुसलसल बेवफा होने की कोशिश में, वो खुद से भी गया मुझसे जुदा होने की कोशिश में।
क्या कहने, वाह वाह वाह, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह
जो मुझसे था मुसलसल बेवफा होने की कोशिश में, वो खुद से भी गया मुझसे जुदा होने की कोशिश में, और मुझे वो अपने पैरों पर खड़ा होने नहीं देता, गिरा देता है मुझको खुद खड़ा होने की कोशिश में।
वाह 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 वाह,
चंद शेर। मुझे वो अपने पैरों पर खड़ा होने नहीं देता, गिरा देता है मुझको खुद खड़ा होने की कोशिश में।
क्या कहने,
और शेर बतौर ख़ास हाजिर कर रहा हूँ, देखिएगा सदर मोहतरम हमारे असलम चिश्ती साहब और अफजल साहब के जो मुझसे था मुसलसल बेवफा होने की कोशिश में, वो खुद से भी गया मुझसे जुदा होने की कोशिश में। अब अपने बच्चों की उंगली पकड़कर चल रहा हूं मैं, अब अपने बच्चों की उंगली पकड़कर चल रहा हूं मैं, मैं छोटा हो गया कितना बड़ा होने की कोशिश में।
वाह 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 वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह,
अब अपने बच्चों की उंगली पकड़कर चल रहा हूं मैं, मैं छोटा हो गया कितना बड़ा होने की कोशिश में, मैं छोटा हो गया कितना बड़ा होने की कोशिश में। और जो मुझ पे कर्ज है माँ बाप का कैसे अदा होगा, जो मुझ पे कर्ज है माँ बाप का कैसे अदा होगा, हमेशा बढ़ता रहता है अदा होने की कोशिश में।
क्या बात है, वाह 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 वाह,
जी जी, जो मुझ पे कर्ज है माँ बाप का कैसे अदा होगा, हमेशा बढ़ता रहता है अदा होने की कोशिश में। और शेर देखें कि अभी तक आदमी भी जिसको दुनिया ने नहीं माना, अभी तक आदमी भी जिसको दुनिया ने नहीं माना, लगा है देखिए वो भी खुदा होने की कोशिश में।
क्या कहने हैं, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने,
शुक्रिया बहुत बहुत। अभी तक आदमी भी जिसको दुनिया ने नहीं माना, लगा है देखिए वो भी खुदा होने की कोशिश में।
बहुत खूब।
चलिए एक मतला और चंद शेर मैं हाजिर कर देता हूँ तरन्नुम से।
जी भाई,
उसी को पाने की दिल में है जुस्तजू अब तक,
उसी को पाने की,
उसी को पाने की दिल में है जुस्तजू अब तक, महक रही है फजाओं में जिसकी बू अब तक,
वाह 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 वाह।
महक रही है फजाओं में जिसकी बू अब तक।
वाह,
और हुस्न मतला देखिएगा, गिरे लगाई इस पे।
इरशाद,
मेरे मिजाज से वाकिफ नहीं है तू अब तक,
क्या कहने हैं,
मेरे मिजाज से वाकिफ नहीं है तू अब तक, ढली है उम्र मगर गर्म है लहू अब तक, ढली है उम्र मगर गर्म है लहू अब तक। न जाने कितने हंसी चेहरे मैंने देखे हैं, न जाने कितने हंसी चेहरे मैंने देखे हैं, मिला नहीं है कोई तुझसा खूबरू अब तक, मिला नहीं है कोई तुझसा खूबरू अब तक। हर एक बार मिले हैं वो फोन पर मुझसे, हर एक बार मिले हैं वो फोन पर मुझसे, हुई न उनसे मुलाकात रूबरू अब तक, हुई न उनसे मुलाकात रूबरू अब तक। शेर पढ़ रहा हूँ। नमाज इश्क पढ़ाने वो फिर से आएंगे, नमाज इश्क पढ़ाने वो फिर से आएंगे, इस इंतजार में बैठा हूँ बावजू अब तक।
क्या बात है, क्या कहने हैं,
नमाज इश्क पढ़ाने वो फिर से आएंगे, इस इंतजार में बैठा हूँ बावजू अब तक। उसी को पाने की दिल में है जुस्तजू अब तक। शेर देखेगा, शेर आखिर इस ghazal का हाजिर कर रहा हूँ।
क्या कहने,
वो आके फिर से नए जख्म दे गया दिल को, मेरे वो आके फिर से नए जख्म दे गया दिल को, पुराने जख्म हुए भी नहीं रफू अब तक।
वाह, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह
वो आके फिर से नए जख्म दे गया दिल को, पुराने जख्म हुए भी नहीं रफू अब तक। उसी को पाने की दिल में है जुस्तजू अब तक।
वाह।
दो तीन शेर और पढ़ दूं।
जी।
ज़फ़र गोरखपुरी साहब की ज़मीन पे तब आजमाई की है, दो तीन शेर हाजिर करता हूँ।
जी जनाब इरशाद।
छुपा हूँ गम के अंदर यूं न आसानी से निकलूंगा,
ओहो,
छुपा हूँ गम के अंदर यूं न आसानी से निकलूंगा, अगर निकला कभी तो आंख के पानी से निकलूंगा।
वाह, क्या कहने, वाह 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 दिल में,
छुपा हूँ गम के अंदर यूं न आसानी से निकलूंगा, छुपा हूँ गम के अंदर यूं न आसानी से निकलूंगा, अगर निकला कभी तो आंख के पानी से निकलूंगा।
वाह।
मैं माथे की लकीरों में उलझ कर रह गया हूँ अब, अमल कोई बता दो कैसे पेशानी से निकलूंगा।
वाह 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 वाह, क्या कहने, वाह वाह वाह
और शेर आखिर हाजिर कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ साथ नहीं दे रही। तेरे दिल से निकल जाऊंगा ये, तेरे दिल से निकल जाऊंगा मैं, ये गैर मुमकिन है।
वाह,
तेरे दिल से निकल जाऊंगा मैं, ये गैर मुमकिन है। अगर निकला कभी तो तेरी नादानी से निकलूंगा। छुपा हूँ गम के अंदर यूं न आसानी से निकलूंगा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
क्या कहने, क्या कहने।